Hello दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Puzzlemania With Ankur में। जैसा कि एसबीआई की तरफ से नवंबर की शुरुआत काफ़ी शानदार देखने को मिली, जैसा कि हम सभी एक्सपेक्ट भी कर रहे थे और हम सभी ने बात भी की थी कि कम से कम तीन से चार अपडेट नवंबर के महीने में एसबीआई की तरफ से देखने को मिलेगी। और नवंबर के शुरुआत के आठ दिन में ही हमें तीन अपडेट देखने को मिल गई। एसबीआई अप्रेंटिस का रिजल्ट, फिर एसबीआई पीईटी का कॉल लेटर, फिर एसबीआई पीओ प्री का एडमिट कार्ड। और देखा जाए तो दो मेन अपडेट और एसबीआई की तरफ से आनी है, sbi Clerk mains का रिजल्ट और दूसरी sbi Clerk 2020 की थर्ड वेटिंग लिस्ट। अगर थर्ड वेटिंग लिस्ट की बात करें तो वो तो फिक्स है कि पंद्रह नवंबर में आपकी रिलीज़ होनी है, लेकिन sbi Clerk 2021 के मेंस के रिजल्ट की बात करें तो अब से एक हफ्ता बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इसी एक हफ्ते में आपके काफ़ी ज़्यादा चांस है कि दोनों अपडेट आपको देखने को मिल सकती है। और रिजल्ट के बाद एसबीआई ज़्यादा टाइम नहीं लगाएगा, दिसंबर के एंड तक या जनवरी की शुरुआत तक आपकी जो डीबी, एलपीटी टेस्ट और जो ज्वाइनिंग प्रोसेस है वो कंप्लीट हो जाएगी। अब देखा जाए तो काफ़ी सारे स्टूडेंट्स के पास दो मौके हैं सिलेक्शन के लिए, एक sbi Clerk 2020 की थर्ड वेटिंग लिस्ट से और sbi Clerk 2021 के mains result से। तो दोस्तों अगर आप सभी को याद है तो आप ज़रूर कमेंट में बताएं कि कितने आपके अटैम्प्ट रहे थे। और देखा जाए तो अभी एसबीआई पीओ प्री का एडमिट कार्ड भी रिलीज़ हो गया, तो दोस्तों आप कमेंट में ज़रूर बताएं कि एसबीआई पीओ प्री का एग्ज़ाम आपका किस डेट में और किस शिफ्ट में है। बाकी मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए धन्यवाद।